Hello students, this is Tanusri. So today we will start another part of exercise 56. So let's start. Question number 6. Reduce each of the following fractions into percentage. तो देखो यहाँ पे फ्रैक्शंस में है, अभी हमें परसेंटेज में लेकर आना है, ठीक है। तो परसेंटेज मीन्स वन बाई हंड्रेड ये होना चाहिए, तो one by hundred means percent हो जाएगा, है ना। तो इसके साथ तो मल्टीप्लाई होना चाहिए वन बाई हंड्रेड, ठीक है। पर यहाँ पे तो वन बाई हंड्रेड नहीं है, तो हम कैसे लेकर आएंगे? तो देखो एट बाई ट्वेंटी फाइव है, ठीक है। तो इसके साथ हम सेम नंबर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई ऐसे कर सकते हैं इसके साथ, ठीक है। हंड्रेड बाई हंड्रेड तो हम ऐसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं इसके साथ। तो ये कैंसिल करने से क्या हो जाएगा, वन ही होता है। तो सेम नंबर से हम ऊपर नीचे ऐसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, है ना। तो इसको हम कैसे करते हैं, eight by twenty five into hundred, इसको हम सेपरेट करते हैं और वन बाई हंड्रेड जो है इसे हम सेपरेट करते हैं, तो ये हो जाएगा परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट लाइन में ये परसेंट हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी जगह में हम डायरेक्ट इसको ही परसेंट बोल सकते हैं। देखो eight by twenty five into hundred percent, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट मीन्स हंड्रेड बाई हंड्रेड। तो हम क्या करेंगे, जो रहेगा, जो फ्रैक्शन रहेगा उसके साथ हम हंड्रेड परसेंट मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। ये ये और ये सेम है, ठीक है। अभी हम ब्रैकेट यूज करके इसे सिंप्लीफिकेशन करेंगे तो फिर परसेंट में हम लेकर आ सकते हैं, ठीक है। तो इजी हो जाएगा। तो हम देखो यहाँ पे क्या करेंगे, हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई कर देंगे, eight by twenty five into hundred percent, ठीक है, मीन्स हंड्रेड बाई हंड्रेड। अभी हम ब्रैकेट यहाँ पे यूज़ करेंगे, ठीक है। तो अभी देखो ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड, तो एट इंटू फोर हो जाएगा थर्टी टू परसेंट, ठीक है। अच्छा अभी देखो नेक्स्ट देखो twenty seven by fifty into hundred percent, ठीक है। अच्छा अभी देखो एक ज़ीरो एक ज़ीरो कैंसिल, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, तो हो जाएगा देखो twenty seven into two fifty four percent, ठीक है। Next sixteen by twenty five into hundred percent, ठीक है। तो हो जाएगा देखो ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड, तो हो जाएगा sixteen into four sixty four percent, ठीक है। अभी देखो two by five into hundred percent, ठीक है। तो हो जाएगा फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव ट्वेंटी ज़ा hundred, two into twenty forty percent. Next three by ten into hundred percent, Zero zero cancel, three into ten thirty percent, one by eight into hundred percent, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हो जाएगा टू फोर ज़ा एट, टू फिफ्टी ज़ा हंड्रेड, ठीक है। अभी देखो फोर से फिफ्टी को अगर डिवाइड करें तो फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, तो इसे मिक्स फ्रैक्शन में भी रख सकते हो या तो पॉइंट में भी लेकर आ सकते हो, ठीक है। तो पॉइंट के लिए ज़ीरो फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ठीक है। तो हो जाएगा देखो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। ट्वेल्व पॉइंट फाइव ये डिवाइड करने से होगा, ये इंटू वन हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। Next five by twelve into hundred percent, ठीक है। तो टू से जाएगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फिफ्टी ज़ा हंड्रेड, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू ट्वेंटी फाइव ज़ा फिफ्टी, ठीक है। अभी देखो और नहीं जाएगा, फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव और नीचे हो जाएगा थ्री, ठीक है, परसेंट। अभी इसको थोड़ा सिंप्लीफिकेशन करते हैं, थ्री से डिवाइड होगा वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है। तो ये हो जाएगा देखो forty one whole two by three percent, ठीक है। अच्छा अभी हम ये देखेंगे nine by forty into hundred percent, ठीक है। ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन। अभी ऊपर नाइन इंटू फाइव हो जाएगा फोर्टी फाइव और नीचे टू, ठीक है, परसेंट। अभी टू से फोर्टी फाइव डिवाइड करके देखते हैं, टू टू ज़ा फोर, अभी फाइव आ जाएगा, टू टू ज़ा फोर, वन, ठीक है। तो हो जाएगा twenty two whole one by two percent, ठीक है। Question number seven, fill in the blanks. तो देखो ब्लैंक्स को फिल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो पॉइंट में है, ठीक है, डेसिमल में है। अभी हमें क्या करना है, परसेंटेज में लेकर आना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट नाइन है, ठीक है। तो फर्स्ट हम क्या करेंगे, पॉइंट को हटाएंगे, तो हो जाएगा देखो ज़ीरो पॉइंट नाइन, तो पॉइंट के लिए वन नीचे आ जाएगा, पॉइंट के बाद एक डिजिट तो एक ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो पॉइंट हटा देंगे, ठीक है, नाइन बाई टेन, ठीक है। अभी परसेंटेज में लेकर आना है तो हमें क्या करना है, इंटू हंड्रेड परसेंट, तो मल्टीप्लाई करना है, ठीक है।
अच्छा अभी देखो ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल होगा, नाइन इंटू टेन हो जाएगा नाइन्टी, ठीक है, तो नाइन्टी परसेंट, तो यहाँ पे हो जाएगा नाइन्टी परसेंट, ठीक है। अभी देखो नेक्स्ट ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट, ठीक है, अभी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट, फर्स्ट हम पॉइंट हटाएंगे, तो पॉइंट के लिए वन और फिर दो डिजिट दो ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो ज़ीरो काट देंगे। तो यहाँ पे देखो एट बाई हंड्रेड, ठीक है, मीन्स एट परसेंट, ठीक है, हंड्रेड आने से हम डायरेक्टली लिख सकते हैं परसेंट में, तो एट परसेंट, तो ये हो जाएगा एट परसेंट, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो सेवन, ठीक है, पॉइंट को हटाएंगे तो पॉइंट के लिए वन, फिर थ्री डिजिट थ्री ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है, तो ज़ीरो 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 ये काट देंगे हम, ठीक है। अच्छा अभी देखो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं seven by ten into one by hundred, ठीक है, क्योंकि सेवन इंटू वन सेवन और टेन इंटू हंड्रेड मीन्स थाउजेंड, है ना। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, देखो सेवन बाई टेन परसेंट, है ना, तो इसको हम पॉइंट में भी लिख सकते हैं, तो ज़ीरो पॉइंट सेवन परसेंट, तो ज़ीरो पॉइंट सेवन परसेंट, ठीक है। Question number eight, change the percentages into decimal fractions. तो देखो परसेंटेज में है, डेसिमल फ्रैक्शंस में कन्वर्ट करनी है, मींस पॉइंट में लेकर आना है, ठीक है। अच्छा अभी देखो eight percent means eight by hundred, तो इसे हम पॉइंट में लिखेंगे, ठीक है। तो देखो वन टू टू ज़ीरो है तो वन और एक ज़ीरो हो जाएगा, उसके आगे पॉइंट, ठीक है, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट हो जाएगा, ठीक है। अभी देखो ये टेन परसेंट मीन्स टेन बाई हंड्रेड, ठीक है, तो इसे अच्छा देखो ऊपर नीचे एक ज़ीरो एक ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, तो हो जाएगा देखो ज़ीरो पॉइंट वन। अभी नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड, ठीक है, तो देखो ये हो जाएगा वन टू ज़ीरो, तो वन टू इसके आगे पॉइंट हो जाएगा, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव। नेक्स्ट देखो वन परसेंट, ठीक है, one percent means one by hundred, ठीक है, तो ये हो जाएगा देखो नीचे दो ज़ीरो है, ठीक है, तो यहाँ पे दो डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा, तो वन और उसके आगे ज़ीरो होगा, फिर पॉइंट हो जाएगा, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक है। अच्छा अभी देखो नेक्स्ट फोर्टी परसेंट मीन्स फोर्टी बाई हंड्रेड, ठीक है, तो ये देखो एक ज़ीरो ऊपर नीचे हम कैंसिल कर देंगे, ठीक है, तो यहाँ पे देखो ए नीचे एक ज़ीरो है, ठीक है, तो एक डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा, तो ज़ीरो पॉइंट फोर, ठीक है। यहाँ पे ज़ीरो रखने से भी चलेगा, पर पॉइंट के बाद ज़ीरो की कोई वैल्यूज नहीं होती, ठीक है। अच्छा अभी देखो नेक्स्ट ट्वेल्व परसेंट, तो ट्वेल्व बाई हंड्रेड, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, नीचे देखो दो ज़ीरो है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो डिजिट राइट साइड से दो डिजिट छोड़ के फिर पॉइंट हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन टू, ठीक है। नेक्स्ट, तो देखो फर्स्ट हम पॉइंट को हटाएंगे, तो सिक्सटी टू पॉइंट फाइव नीचे पॉइंट के लिए वन आ जाएगा, फिर एक डिजिट है तो एक ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। पॉइंट को हटा देंगे और परसेंट यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो अभी देखो हमें क्या करना है, परसेंट को हटाना है, ठीक है। तो six twenty five by ten into one by hundred, ठीक है। तो अभी देखो सिक्स ट्वेंटी फाइव इंटू वन हो जाएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव ऊपर और नीचे हो जाएगा टेन इंटू हंड्रेड थाउजेंड, ठीक है। अभी हम इसको पॉइंट में लिखेंगे, तो देखो नीचे थ्री ज़ीरो है, ठीक है, तो ऊपर थ्री डिजिट छोड़ के सामने पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो देखो थ्री ज़ीरो थ्री, तो राइट साइड से one two three, three digit छोड़ के पॉइंट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, और ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट सिक्स टू फाइव। अभी नेक्स्ट देखो थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, तो पॉइंट को हटाएंगे, पॉइंट के लिए नीचे वन आएगा, फिर एक डिजिट तो एक ज़ीरो, पॉइंट हटा देंगे और परसेंट हो जाएगा। अभी परसेंट को हटाएंगे, three seventy five by ten into one by hundred, ठीक है। अच्छा अभी देखो three seventy five into one, three seventy five, नीचे टेन इंटू हंड्रेड थाउजेंड, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, देखो थ्री ज़ीरो है तो राइट साइड से थ्री डिजिट छोड़ के यहाँ पे पॉइंट हो जाएगा, ठीक है, zero point three seven five. Question number nine, change the decimal fractions into percentages. तो देखो यहाँ पे डेसिमल फ्रैक्शंस दिया हुआ है, ठीक है, मींस पॉइंट में दिया हुआ है, अभी परसेंटेज में हमें कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो देखो हम फर्स्ट क्या करेंगे, हम पॉइंट को हटाएंगे, ठीक है। तो अच्छा पॉइंट के लिए नीचे हो जाएगा वन, ठीक है, पॉइंट के बाद दो डिजिट तो दो ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो पॉइंट हटा देंगे और ये ज़ीरो काट देंगे, ठीक है। अच्छा अभी देखो परसेंटेज में लेकर आना है, तो देखो यहाँ पे 85 बाई हंड्रेड ये तो ऑलरेडी परसेंट में आ चुका है, है ना, इसको हम परसेंटेज में लिख सकते हैं 85%, ठीक है, क्योंकि नीचे 100 है, 85 बाई हंड्रेड मीन्स 85%, ठीक है। तो देखो नेक्स्ट 0.41, तो पॉइंट हटाएंगे, पॉइंट के लिए नीचे वन आएगा, फिर दो डिजिट दो ज़ीरो, ठीक है, पॉइंट हटा देंगे, ज़ीरो काट देंगे, ठीक है। ये भी सेम है, इसको हम लिख सकते हैं 41%, ठीक है।
नेक्स्ट, तो देखो ये 0.06, फर्स्ट पॉइंट हटाएंगे तो पॉइंट के लिए नीचे 1 आएगा, फिर दो डिजिट दो ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। पॉइंट हटा देंगे और ये ज़ीरो काट जाता है, ठीक है। अच्छा, अभी देखो six by hundred means six percent, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखो 0.009, तो पॉइंट हम हटाएंगे, पॉइंट के लिए नीचे 1 आएगा, फिर 3 डिजिट तो 3 0, ठीक है। तो पॉइंट हटा देंगे और तो ये नंबर के पहले जो ज़ीरो रहेगा वो हम काट देंगे, ठीक है। अच्छा, अभी देखो नाइन बाई थाउजेंड, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं nine by ten into one by hundred, क्योंकि ये मीन्स परसेंट, ठीक है। तो इसको हम सेपरेट कर सकते हैं ऐसे, नाइन इंटू वन हो जाएगा नाइन, टेन इंटू हंड्रेड हो जाएगा थाउजेंड, ठीक है। ऐसे भी कर सकते हो या तो हंड्रेड परसेंट से भी मल्टीप्लाई कर सकते हो। तो ये हो जाएगा देखो ज़ीरो, तो एक ज़ीरो है तो यहाँ पे एक डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा, तो ज़ीरो पॉइंट नाइन हो जाएगा, ठीक है, परसेंट, ये मीन्स परसेंट, ठीक है। Question number 10, which of the following is equal to 0.125। तो देखो यहाँ पे ये डेसिमल में दिया हुआ है, पॉइंट में दिया हुआ है, ठीक है। इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करनी है, ठीक है, और देखना है इसमें से कौन सा आंसर करेक्ट है, ठीक है। तो फर्स्ट देखो हम क्या करेंगे, 0.125 इसको परसेंट में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो क्या करना है, फिर फर्स्ट पॉइंट हटाना है, ठीक है। पॉइंट के लिए 1 आ जाएगा नीचे और फिर 3 डिजिट है तो 3 0 हो जाएगा, ठीक है। तो पॉइंट हटा देंगे, ठीक है। अभी देखो इसको परसेंट में हम कन्वर्ट करेंगे तो 100% से भी मल्टीप्लाई कर सकते हो या तो ऐसे भी लिख सकते हो 125 बाई टेन इंटू वन बाई हंड्रेड। तो वन बाई हंड्रेड मीन्स ये परसेंट है, ठीक है। और ये इसको हम ऐसे लिख सकते हैं one twenty five into one, one twenty five ऊपर न्यूमिनेटर में और डिनोमिनेटर में टेन इंटू हंड्रेड हो जाएगा थाउजेंड, ऐसे भी लिख सकते हो या तो इसको क्या कर सकते हो 100% से मल्टीप्लाई भी कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, तो ये क्या हो जाएगा, ये देखो ये परसेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो नीचे 10 है तो एक ज़ीरो है, तो राइट साइड से 1 डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा, तो 12.5, ठीक है। और ये मीन्स परसेंट, परसेंट, ठीक है, तो 12.5% तो ये हो जाएगा, ठीक है। या तो ये ऐसे भी कर सकते थे, ये जब आएगा इसके बाद 125 बाई थाउजेंड इंटू हंड्रेड परसेंट, ठीक है, इससे भी मल्टीप्लाई कर सकते हो। तो एक ज़ीरो एक ज़ीरो ऊपर नीचे कैंसिल और एक ज़ीरो और एक ज़ीरो कैंसिल, तो देखो 125 बाई टेन, ठीक है। तो नीचे देखो एक ज़ीरो है तो यहाँ पे राइट साइड से 1 डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा, तो 12.5%, ठीक है। या तो ऐसे करो या तो ऐसे करो, ठीक है।
तो ये था exercise 56 का सेकेंड पार्ट और नेक्स्ट पार्ट की जो Video की लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है।